Hi friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ Chicken biryani की Chicken कैसे कुक करते हैं उसके रेसिपी शेयर करूंगी। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि मेरी रेसिपी आपको मिल जाए अपलोड होते ही। ये रेसिपी आप पराठा, नान, रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हो। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है डेढ़ के जी Chicken को इसी तरह बड़ा बड़ा पीस करके अच्छे से क्लीन करके रखा है। अब इसमें शामिल करूँगी दो मीडियम साइज ऑनियन पेस्ट, फोर टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट। आप चाहे तो ऑनियन और अदरक लहसुन पेस्ट के बदले में जूस भी यूज कर सकते हो। फोर टेबलस्पून दही, डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर, डेढ़ टीस्पून जीरा पाउडर, डेढ़ teaspoon red chilli powder, two teaspoon Kashmiri red chilli powder, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, हाफ लेमन की जूस, हाफ टीस्पून केवड़ा वाटर, हाफ टीस्पून रोज वाटर। अब सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लूँगी। एक टीस्पून होममेड बिरयानी मसाला भी डाल के मिक्स करना है। ऑनियन और अदरक लहसुन पेस्ट के बदले में जूस भी यूज कर सकते हो। अब इसको कवर करके ओवरनाइट रेफ्रिजरेटर में रख सकते हो। एटलीस्ट तीन से चार घंटा के लिए मैरिनेशन पे रखना है। Chicken को ओवरनाइट रेफ्रिजरेटर में रखा था, उसके बाद बाहर निकल के रखा था। अब ये रूम टेम्परेचर में आ गई।
Three to four tablespoon refined oil के साथ एक टेबलस्पून घी डाल के मेल्ट कर लूँगी। आप चाहे तो घी और रिफाइंड ऑयल ज़्यादा या कम भी कर सकते हो।
इसमें डाल दूंगी दो तेज़पत्ता, छः से सात छोटी इलायची, आठ से दस लौंग, एक इंच दालचीनी, थोड़ा जावित्री, हाफ टी स्पून सबूत काली मिर्च, हाफ टी स्पून शाही जीरा। अब इसको 40 टू 50 सेकेंड्स के लिए मीडियम टू लो फ्लेम में फ्राई कर लूँगी, या जब तक ना इसमें से एरोमा रिलीज हो जाए तब तक फ्राई कर लूँगी। उसके बाद इसमें मैरिनेटेड Chicken डाल दूँगी। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसमें से जब तक ना ऑयल सेपरेट हो जाए तब तक मिक्स कर लूँगी। सात से आठ मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करने के बाद उसमें ढक्कन लगा के रखना है। बीच बीच में ढक्कन निकल के स्टर करना है।
अगर ज़रूरत हुआ तो इसमें ज़रूरत के हिसाब से नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लेकिन ध्यान रखना है, मैरिनेशन पे भी नमक डाला था। उसके बाद इसको कवर करके लो फ्लेम में पकाना है, जब तक ना Chicken अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तब तक। बीच बीच में ढक्कन निकाल के स्टर करना है ताकि Chicken नीचे जल ना जाए। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए। Chicken अच्छे से सॉफ्ट हो गया। अब इसमें डाल दूँगी एक टीस्पून होममेड बिरयानी मसाला। इसको अच्छे से मिक्स करना है। अब इसमें डाल देंगे एक टीस्पून रोज़ वाटर, एक टीस्पून केवड़ा वाटर, वन ड्रॉप मीठा अतर और एक टीस्पून घी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ढक्कन लगा के गैस का फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इसको दो से तीन मिनट के लिए स्टैंडिंग टाइम में रख दूंगी। अब Chicken रेडी हो गया। अब इसको एक सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेंगे। अब इसको गर्मा गर्म सर्व करना है। Thanks for watching.